सभी किसान भाइयों को नमस्कार। मैं प्रमोद तोमर, दस एकसरिया बिस्वा शुगर फैक्ट्री में कार्यरत हूँ और यहाँ पर अपनी फैक्ट्री का एक फार्म है जो 300 बीघे का फार्म है और इस पर सभी नई वैरायटियाँ बोई जाती हैं जहाँ से किसानों को बीज जो है सप्लाई किया जाता है और किसानों को यहाँ बोने की नई नई विधियों के बारे में जानकारी दी जाती है, नई दवाइयों के बारे में जानकारी दी जाती है और किसानों का यहाँ पे प्रशिक्षण अपनी शुगर फैक्ट्री के द्वारा होता रहता है। और आपको मैं बता, आज ये बताना चाह रहा था कि जैसे अगर आज हमने बुआई की है अपने यहाँ फार्म पर तो किस गन्ने की बुआई की है, इसमें हमने सी ओ एल के चौदह दो सौ एक जो नई प्रजाति है, लखनऊ से रिलीज हुई है और इस गन्ने की बुआई की है और इसमें हमने जो बुआई की है ये पाँच फीट की दूरी है, पाँच फुट की दूरी पर सिंगल लाइन, दो आँख का टुकड़ा था। सबसे पहले हमने बीज को, गन्ने को लिया, उसे अच्छी तरीके से साफ किया और साफ करने के बाद में उसे दो दो आँखों का हमने उसके उसके टुकड़े बनाए और उन टुकड़ों को फिर हमने जो टाट की बोरी होती है उसमें भरने के बाद में और उस उसमें हमने जो है दवाई दवाई में से रात भर ट्रीट किया। उन बोरों को हमने जैसे 250 लीटर पानी ले लिया, उसमें 250 ग्राम थायोफिनेट हमने डाल दिया था और उसमें एक एक किलो के करीब हमने यूरिया डाला था। इसमें डाल के इसका मिक्सचर में ही हमने उन बोरों को अंदर डाल दिया था और फिर हमने गन्ने को अगले दिन आज सुबह, कल भिगोया था और आज हमने इसमें बोने लग रहे हैं। देखो ये है दो दो आँख का टुकड़ा, ये दो आँख का टुकड़ा है ये, और इसकी अब हमने यहाँ पे पाँच फीट की दूरी पे इसकी बुआई कर रहे हैं। ये देखो, तो इसमें बुआई की थी एक एक टुकड़े से दूसरे टुकड़े की दूरी के बीच में हमने चार अंगुल का फासला रखा है। बस चार अंगुल के फासले पे हमने ये गन्ने की बुआई की है। और मिट जब गन्ना बोने के बाद में हमने सबसे पहले इसमें खाद बोई थी, फिर गन्ना बोया था। अब हमारा इस पर मिट्टी जो है डालने का कार्य चल रहा है कि हम मिट्टी कैसे डाल रहे हैं। जैसे कोई भी किसान भाई अगर इस टाइम गन्ना बोता है, सितंबर में गन्ना बोता है, तो उस पर सरावण नहीं लगाना चाहिए किसान भाइयों को। तो ये देखो कि अब हम इस पर मिट्टी डलवा रहे हैं। देखो कैसे ये बच्चियाँ मिट्टी डाल रही हैं। इस पर बहुत मात्र दो अंगुल, बहुत कम मिट्टी डाली जाती है। ये देखो, ये मिट्टी मतलब ऐसे डाल। ठीक है, सभी किसान भाइयों को नमस्कार।